Hello friends, welcome back to Parenting India. दोस्तों, 6 मंथ से जब हम बच्चे को सॉलिड देना स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास कई सारे ऑप्शंस होते हैं, जिसमें से एक ऑप्शन है cerelac. Cerelac मार्केट में इजीली अवेलेबल होते हैं, पर डॉक्टर ने रेगुलर बेसिस पे बच्चे को देना अवॉइड करने की सलाह देते हैं क्योंकि ये एक पैक्ड फूड है। आप इसे ट्रैवलिंग के टाइम पे यूज़ कर सकते हैं या वंस अ वाइल बच्चे को इसे खिला सकते हैं। बच्चे का कोई भी खाना हम बनाते हैं तो हमें उसका प्रॉपर तरीका पता होना चाहिए, वरना कुछ मिस्टेक्स भी बच्चे को परेशान कर सकती हैं। आज की वीडियो में हम बताएंगे कि बच्चे के लिए cerelac आपको कैसे बनाना है। वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि वीडियो के एंड में हम बताएंगे कि बच्चे को किस एज ग्रुप पे कितनी क्वांटिटी में आपको cerelac देना चाहिए। तो दोस्तों, शुरू करते हैं ये वीडियो। जब भी आप बच्चे का खाना बनाएं तो साफ़ सफाई का स्पेशली ध्यान रखिए। बच्चे का cerelac बनाने के लिए आधा कप पानी लीजिए, इसे 5 मिनट तक बॉईल करिए। उसके बाद इसे थोड़ा ठंडा होने दीजिए। जब ये हल्का गुनगुना रह जाए फिर 3 लेवल स्कूप cerelac पाउडर में आपको लगभग 1/3 कप पानी यानी 75 ml पानी मिलाना है और इसे अच्छे से मिक्स करिए। इस बने हुए cerelac को आधे घंटे के अंदर ही आपको बच्चे के लिए यूज़ करना है। आधे घंटे के बाद ये यूज़ मत करिए। और cerelac का पैकेट खोलने के बाद इसे तुरंत ही एयर टाइट कंटेनर में रख लीजिए और विद इन 3 वीक आपको इसे यूज़ करना है। अब बात करते हैं कि किस एज ग्रुप के बच्चे को कितनी क्वांटिटी में आपको cerelac देना है। अगर आप बच्चे को फर्स्ट टाइम cerelac दे रहे हैं तो 1 टीस्पून cerelac से स्टार्ट करिए और फिर आप इसे धीरे धीरे बढ़ा के 5 to 6 teaspoon Cerelac तक बच्चे को खिला सकते हैं।
अगर बच्चे की एज 6 to 10 months है तो आप उसे 3 लेवल स्कूप cerelac पाउडर दे सकते हैं और अगर 10 to 12 months है तो 4 लेवल स्कूप cerelac पाउडर, और अगर बच्चा 1 साल से बड़ा है तो उस केस में लगभग 6 लेवल स्कूप cerelac पाउडर आप दिन में 2 बार बच्चे को दे सकते हैं।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। Thank you दोस्तों।